नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज पार्ट नंबर है ट्वेंटी। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे BA Sociology Model Question के बारे में। यानी आज के इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले वो सारे होने वाले समाजशास्त्र के। तो बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ेंगे। इससे पहले मैं आपको ये भी बता दूँ कि जो छात्र चैनल पर पहली बार आया करे वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दिया करें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और ये video BA first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है। और ये आने वाले एग्जाम के लिए, यानी कि जो आगे एग्जाम होने वाले हैं उन सभी एग्जामों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में पिछले कई सालों में जो सोशियोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, कई बार पूछे जा चुके हैं, वही इस वीडियो में इंक्लूडेड हैं। ये सारे क्वेश्चन उम्मीद है नाइन्टी परसेंट चांसेस हैं कि इस बार भी आने की उम्मीद है आने वाले एग्जाम में। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन है आप सभी को मालूम है कि ये फर्स्ट ईयर का है ये, तो यानी फर्स्ट ईयर में आप सभी को मालूम है कि सभी क्वेश्चन सौ के सौ नंबर होते हैं, सभी ऑब्जेक्टिव यानी मल्टीपल होते हैं। आप सभी को मालूम है कि एक क्वेश्चन होता है, चार ऑप्शन होते हैं, जो जो राइट होता है उसे आप लोगों को ओएमआर सीट में फिल करना होता है। और सेकेंड ईयर थर्ड ईयर वाले उनका भी यही प्रोसेस होता है, उनमें ऑब्जेक्ट सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों क्वेश्चन आते हैं, लेकिन कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं दस से पंद्रह या फिर बीस नंबर के, तो उनके लिए भी इम्पॉर्टेंट इस क्वेश्चन इस वीडियो में जो क्वेश्चन है हो सकता है उनके एग्जाम में भी पूछ लिए जाते हैं कुछ कुछ, ठीक है। तो उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एक एक करके सारे क्वेश्चन को समझिएगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और इंडिया के सभी छात्रों के लिए है। लिखा है कि इंडिया के सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए, मेरा कहने का मतलब ये है जो कि बी ए फर्स्ट ईयर के छात्र हैं या सेकेंड ईयर थर्ड ईयर के हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि परिवार की उत्पत्ति के मातृसत्तात्मक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। ऑप्शन आपको मिल जाएगा Mac Lenin, B number Morgan, C number Briffault और डी नंबर मैकाइवर एवं पेज। ये सारे क्वेश्चन जो हैं समाजशास्त्र के, जो परिवार एक लेसन है या फिर आप कह सकते हैं उसमें एक पार्ट है, उसी से रिलेटेड, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि कुछ क्वेश्चन आप सभी को मालूम है कि परिवार से रिलेटेड आते हैं और कुछ क्वेश्चन आप सभी को देखने को मिलेंगे उसमें समा ओ, विवाह से रिलेटेड, कुछ सामाजिक समूह से रिलेटेड, इसी तरह के सारे अलग-अलग उसमें लेसन है। लेकिन इस वीडियो में परिवार से रिलेटेड क्वेश्चन है जो कि पाँच छः क्वेश्चन तो पूछ ही लिए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा परिवार की उत्पत्ति के माँ मातृसत्तात्मक सिद्धांत के प्रतिपादक, प्रतिपादक जो है वो है ब्रीफहार्ट। इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। इन सभी क्वेश्चन का राइट आंसर हम आपको आज बताएंगे, लेकिन आने वाले दिनों में जब टेस्ट सीरीज स्टार्ट होगी तो आप सभी को इन सभी का आंसर देना होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
लिखा है कि हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन मैरिज नामक पुस्तक के लेखक हैं। नंबर एक Briffault, B number Morgan, C number Tyler और डी नंबर है वेस्टरमार्क। तो हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन मैरिज नामक पुस्तक के लेखक जो है वो हैं, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वेस्टरमार्क, डी नंबर, ठीक है। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया तो इसे आप नोट डाउन कर सकते हैं या फिर आप इसे ध्यान में रखिएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। लिखा है हिंदू लॉ एंड कस्टम नामक पुस्तक के लेखक कौन है? नंबर एक डॉक्टर दुबे, बी नंबर है A sorry F D Mulla, C number Henry Manne और डी नंबर है जे की मैन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा D number J Key Man. Hindu law and custom नामक पुस्तक के लेखक जे की मैन है, ठीक है। दोस्तों इन सभी क्वेश्चन जो है और उनका आंसर आप सभी को कहाँ मिलेगा, मैं इन सभी की पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दूंगा। तो इन सभी का क्वेश्चन और आंसर दोनों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, उस पर ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर मैं ये पीडीएफ डाल दूंगा तो आपको बाद में पढ़ने में आसानी हो जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन प्रथम संबंधी नहीं है। ऑप्शन आपको मिलेंगे इस क्वेश्चन के चाचा, भाई, माता, पिता। तो निम्नलिखित में से जो प्रथम संबंधी नहीं है वो है चाचा, इसलिए राइट आंसर ए हो जाएगा। प्रथम संबंधी का मतलब ये है कि अब, अब प्रथम संबंधी आपके माता हो जाएंगे, पिताजी हो जाएंगे और भाई हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चाचा आते हैं, इसलिए प्रथम संबंधी इनमें से जो नहीं है वो चाचा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि नायरों में प्रयुक्त सॉरी नायरों में संयुक्त परिवार को क्या कहते हैं? गोतुल, इलाम, धारवाड़, डी नंबर में से कोई नहीं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये भी ध्यान में लिखिएगा कि नायरों में संयुक्त परिवार को क्या कहते हैं। राइट आंसर इसका हो जाएगा धारवाड़ कहते हैं, ठीक है। सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि दी मदर्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? नंबर एक हेनरी मैन, वेस्टरमार्क, ब्रीफहार्ट और बैकोफन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा C number Briffault, the Mothers नामक पुस्तक के लेखक हैं, ठीक है, Briffault, C number right answer. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मार्गन के अनुसार परिवार की प्रथम अवस्था थी। नंबर एक पुनालुवन परिवार, समर्थ परिवार, एक विवाही परिवार और डी नंबर है इनमें से कोई नहीं। तो मार्गन के अनुसार परिवार की प्रथम अवस्था है समरक्त परिवार, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि विवाह एवं परिवार की उत्पत्ति के एक ब्याही सिद्धांत के समर्थक हैं। नंबर एक Frazer, Plato, Bachofen, D number है वेस्टरमार्क। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा विवाह परिवार की उत्पत्ति के एक ब्याही सिद्धांत के समर्थक वेस्टरमार्क हैं, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। क्वेश्चन थोड़ा टफ आप सभी को लग रहे होंगे जिन छात्रों ने बुक नहीं पढ़ी है, ठीक है, तो वो बुक अगर आप लोग पढ़ लेंगे एक बार तो आपको तुरंत क्वेश्चन समझ में आ जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि मनुस्मृति के लेखक कौन है? नंबर एक बोधायन, बी नंबर है पाराशर, सी नंबर है मनु, डी नंबर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मनुस्मृति के जो लेखक हैं वो हैं मनु, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्या? सी नंबर, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि संयुक्त परिवार के कार्य निम्न में से क्या है? नंबर एक, एक रसोई, बी नंबर मुखिया का महत्व, सी नंबर संयुक्त संपत्ति, डी नंबर इनमें से कोई नहीं। तो संयुक्त परिवार का जो कार्य निम्न में से वो है क्या है, मैं आपको बता दूं, क्योंकि आप सभी को मालूम है एक रसोई, एक मुखिया का महत्व भी है, संयुक्त संपत्ति भी, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा डी नंबर। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि परिवार के उत्पत्ति के विकासवादी सिद्धांत के प्रमुख विचारक कौन है? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे काम्ट, लिंटन, मार्गन और डी नंबर है ब्रीफहार्ट। <coughs> सॉरी, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर मार्गन, ठीक है, सी नंबर हो जाएगा मार्गन। अगला क्वेश्चन है कि नायरों में संयुक्त परिवार धारवाड़ कहलाते हैं तो एकल परिवार को क्या कहा जाता है? यहाँ पर टो हो गया, यहाँ पर तो होना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन मिल जाएंगे परिवार, थाउची, थार, तराल और डी नंबर तावाडी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर थाउची, ठीक है, बी नंबर थाउची। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा कि द डेथ ऑफ फैमिली नामक पुस्तक किसकी है? नंबर एक काम्ट की, बी नंबर है पार्कर की, सी नंबर है डेविड कपूर की और डी नंबर ऑप्शन है कि हेनरी मेन की। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा द डेथ ऑफ फैमिली नामक पुस्तक डेविड कपूर की है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन दोस्तों कह रहा है कि वर्तमान में हिंदुओं में वैधानिक रूप से वर एवं वधु के लिए विवाह की आयु है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार पूछा भी जा चुका है। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे 21 एवं 16 वर्ष, बी नंबर 18 एवं 21 वर्ष, सी नंबर 21 एवं 18 वर्ष और डी नंबर है 18 एवं 15 वर्ष। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा, ठीक है, जो वर की आयु होनी चाहिए वो होनी चाहिए 21 एवं वधु की जो आयु होनी चाहिए वो 18, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, सी नंबर। ध्यान रखिएगा, लड़के की आयु होनी चाहिए 21 और लड़की की होनी चाहिए कम से कम 18, जो कि हिंदुओं में वैधानिक रूप से विवाह की आयु मानी जाती है, ठीक है, लीगल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, marriage and family in India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? नंबर एक है डॉक्टर दुबे, मजूमदार, सी नंबर है के एम कपटिया और डी नंबर में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा marriage and family in India नामक पुस्तक के जो लेखक है वो है के एम कपटिया, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। लिखा है कि फैमिली शब्द का उद्गम फैमुलस शब्द से हुआ है। फैमुलस शब्द किस भाषा का है? नंबर एक American, Latin, Hindi, English. Question का राइट आंसर हो जाएगा ये शब्द लैटिन है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आ भी चुका है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। लिखा है कि निम्न में से परिवार की उत्पत्ति के शास्त्रीय सिद्धांत के समर्थक कौन है? नंबर एक Tylor, B number Westermarck, C number Jain और D number sir Henry Maine. तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा निम्न में से परिवार की उत्पत्ति के शास्त्रीय सिद्धांत के जो समर्थक हैं वो सर हेनरी मेन है, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा डी नंबर। ओके, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि टायलर के अनुसार परिवार का आदिम स्वरूप क्या था? नंबर एक समूह विवाही परिवार, एक विवाही परिवार और मातृ सत्तात्मक परिवार, इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा टायलर के अनुसार परिवार का आदिम स्वरूप था एक विवाही परिवार, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। बहुत इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार आ चुका है, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मारडाक सॉरी मरडाक ने कितने प्रकार के परिवारों का अध्ययन किया है? मरडाक ने, तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे 255, बी नंबर है 350 और सी नंबर 280 और डी नंबर है 260। तो मरडाक के अनुसार परिवार परिवारों का जो अध्ययन किया उन्होंने वो 280 का किया है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का सी नंबर। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किसने कहा कि परिहार का व्यवहार परिवार के लिए किया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आप लोग ध्यान में रखिएगा। लिखा है ऑप्शन की फ्रेजर ने, फ्रायड ने, सी नंबर टाइलर ने, डी नंबर मार्गर ने। तो परिहार का व्यवहार परिवार के लिए किया जाता है ये कहा था टाइलर ने, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। ठीक है, तो दोस्तों समाजशास्त्र में परिवार से रिलेटेड आज के इस वीडियो में मैंने पूरे ट्वेंटी क्वेश्चन रखे थे जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। तो अगर ये वीडियो के जितने क्वेश्चन अगर आप अच्छे से समझ के जाते तो आपको आने वाले एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। ठीक है, इसके अलावा अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। किसी सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, और आपको इस सारे क्वेश्चन और आंसर दोनों चाहिए तो टेलीग्राम को मैंने बता ही दिया, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग उससे ज्वाइन हो जाइए। और हाँ, चैनल पर पहली बार तो यार सब्सक्राइब कर लिया करो। ठीक है, हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।